Welcome to step up IAS. स्वागत है आप सभी लोगों का सिविल सेवा की तैयारी में सबसे अधिक महत्वपूर्ण, सर्वाधिक अंकदायी but highly ignored section of this preparation, the case study. तो आइए देखते हैं कि आज हमारे पास कौन सी Case Study है। आप सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस हैं अपने एरिया के। आपका जो रीजन है वहां पर बहुत सारे किडनैपिंग के केसेस अक्सर होते रहते हैं। अभी जो रिसेंट में एक किडनैपिंग हुई है उसमें 10 स्कूल की बच्चियों को किडनैप कर लिया गया है और किसी एक गुप्त स्थान पर छुपा दिया गया है। इसके पहले एक केस हुआ था जिसमें एक या दो बच्चियों को किडनैप किया गया था और बाद में उनको प्रोस्टिट्यूशन के लिए किसी दूसरे देश में बेच दिया गया था। आपके गाइडेंस में आपकी टीम ने एक व्यक्ति जिसने किडनैप किया है या फिर जिसके किडनैपिंग करने की संभावना है उसको ट्रैप में ले लिया है और अरेस्ट कर लिया है। रूटीन इंट्रोगेशन के दौरान आपने अरेस्टेड व्यक्ति से बच्चियों को कहां छिपाया गया है इस संबंध में नाम और इंफॉर्मेशन निकालने का भरपूर प्रयास किया है, जो भी प्रयास किए जाते हैं, लेकिन उस व्यक्ति ने कोई भी इंफॉर्मेशन आपको नहीं दी है। आपके सोर्स जो हैं वो लगातार इस बात को क्लैरिफाई कर रहे हैं कि ये जो व्यक्ति है ये किडनैपिंग से जुड़ा हुआ है और इसके पास इंफॉर्मेशन है और आपको उससे इंफॉर्मेशन निकालनी है, लेकिन वो व्यक्ति कुछ भी बताने को तैयार नहीं। आपने उन सभी लीगल मेथड्स को एक्सप्लॉइट कर लिया है जिससे कि इंफॉर्मेशन को निकाला जा सकता है, लेकिन आपको कोई भी रिजल्ट्स नहीं मिले हैं। ध्यान दीजिएगा, लीगल मेथड्स आप सारे इस्तेमाल कर चुके हैं। आपका एक दोस्त जो दूसरे स्टेट में एसपी है वो आपको एक सजेशन देता है कि आपको इंफॉर्मेशन देने लेने के लिए उस व्यक्ति को टॉर्चर करना चाहिए। आप इस बात से अवेयर हैं कि अगर आपने जल्दी से जल्दी एक्शन नहीं लिया तो उन बच्चियों को दूसरे देश में बेचा जा सकता है और उससे उन सारी बच्चियों की जिंदगी खत्म हो जाएगी। इस सिचुएशन में आप क्या करेंगे? क्या आप इलीगल मेथड का इस्तेमाल करते हुए इंफॉर्मेशन निकालने का प्रयास करेंगे? क्वेश्चन यहां पर है कि इस सिचुएशन में आप क्या करेंगे? क्या एथिकल होगा कि आप किसी व्यक्ति को केवल इसलिए टॉर्चर करें क्योंकि आपको कुछ अन्य इनोसेंट लोगों के जीवन को बचाना है? आपको क्रिटिकली कमेंट करना है। अब देखिए, मैं आपसे हमेशा कहता हूं कि हमारा जो जवाब होना चाहिए वो लीगल होना चाहिए। यहां पर तो आपसे कहा ही जा रहा है कि लीगल मेथड आप सारे इस्तेमाल कर चुके हैं, अब उसके बाद की बात है, मतलब आपको इलीगल मेथड जस्टिफाई करना है क्योंकि आवश्यकता तो है। अब देखते हैं, एक टेलोलॉजिकल थियरी होती है। टेलोलॉजिकल थियरी का मतलब क्या है? देखिए, टेलोलॉजिकल ये एक ग्रीक वर्ड टेली से बना हुआ है। टेली का मतलब होता है इंड। ये जो टेलोलॉजिकल थियरी कहती है वो ये कहती है इंड जस्टिफाइज मींस। इसका मतलब ये होता है कि अगर आपका इंड अच्छा है, फेयर है, तो आपने किसी भी मींस को इस्तेमाल किया हो वो सही माना जाएगा। तो टेलोलॉजिकल थियरी ये कहती है कि किसी भी काम को इस आधार पर जज किया जाना चाहिए कि उसका कंसीक्वेंस क्या होता है। अगर यहां पर आप इस व्यक्ति को टॉर्चर करते हैं तो आप कुछ निर्दोष बच्चियों की जान, जान बचा पाएंगे। इसके अलावा एक डेंटोलॉजिकल थियरी है, डीऑन्टोलॉजिकल थियरी है। डीऑन्टोलॉजिकल का मतलब क्या होता है?
डिओन्टो, डिओन्टो भी ग्रीक वर्ड है और इसका मतलब होता है ड्यूटी या ऑब्लिगेशन। डिओन्टोलॉजिकल थियरी ये कहती है कि किसी भी काम को इस आधार पर जज किया जाना चाहिए कि क्या आपने अपनी ड्यूटी को अच्छे तरीके से फॉलो किया है या नहीं किया है। अब यहां पर आपकी सुप्रीम ड्यूटी यह है कि आप उन बच्चियों की जान बचाएं और इस आधार पर आप उस व्यक्ति को टॉर्चर कर सकते हैं। तीसरा एक यूटिलिटेरियन प्रिंसिपल है। यूटिलिटेरियन प्रिंसिपल पॉलिटिकल साइंस का एक कॉन्सेप्ट है। इसके जो प्रोपेगेटेड, जिसको, जो लोग इसको प्रोपेगेट करते हैं उसमें मिल और बेंथम का नाम अच्छे से लिया जा सकता है। यूटिलिटेरियन प्रिंसिपल क्या कहता है? यूटिलिटेरियन प्रिंसिपल ये कहता है greatest good for the greatest number, अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख, जहां पर ज्यादा लोगों का फायदा हो वो काम करना चाहिए। यहां पर एक व्यक्ति की टॉर्चर के कंपैरिजन में दस निर्दोष बच्चियों की जान अटकी हुई है, तो यहां पर उस व्यक्ति को टॉर्चर किया जा सकता है जो कि जस्टिफाइड है। यहां पर तीन ऐसे तरीके मैंने आपको बताए जिस आधार पर आप अपने गलत काम को जस्टिफाई कर सकते हैं। देखिए, जब भी आप किसी गलत काम को जस्टिफाई कर रहे हो तो आप कुछ पैरामीटर्स को एक साथ ले लें, जैसे कि आप एथिक्स को बहुत हाइप कर दें। एथिक्स को हाइप करने के साथ साथ आप कॉन्स्टिट्यूशन में डीपीएसपी या फंडामेंटल राइट से उस चीज को जोड़ने का प्रयास करें। आप अपनी ड्यूटी को बहुत ज्यादा एम्फेसिस करें, आप लॉन्ग टर्म इंपैक्ट दिखाने का प्रयास करें, आप बड़े पब्लिक इंटरेस्ट को सामने रखें, आप लॉजिकल इंस्टेंस अपनी केस स्टडी में शो करिए और इस लीगल चीज को एकदम नीचे दबाते चले जाइए। आप किसी भी अपने आंसर को इलीगल सपोर्ट करना चाहते हैं, इलीगैलिटी को सपोर्ट करना चाहते हैं, तो आप अपने बाकी पैरामीटर्स को इतना ज्यादा हाइप कर दीजिए कि वो बात इलीगल होते हुए भी बिल्कुल माइन्यूट दिखने लगे। ये एक अच्छा अप्रोच होता है ऐसे केस स्टडी में जब आपको एग्जामिनर एक्सपेक्ट ही कर रहा हो कि आप इलीगल जवाब दीजिए। अब देखिए, तीनों केसेस में आप जस्टिफाइड हैं कि आप उस व्यक्ति को टॉर्चर करें इंफॉर्मेशन गेन करने के लिए। अब हो सकता है कि उस व्यक्ति, वो व्यक्ति जो है वो खुद कॉन्स्पिरेटर हो या उसको, उसके पास कॉन्स्पिरेटर्स के बारे में जानकारी हो। अगर आप इस कंडीशन में लीगल एवेन्यूज को किनारे नहीं रखेंगे तो आप अपना काम नहीं कर पाएंगे। साथ ही एक हेडोनिस्टिक प्रिंसिपल होता है, सुखवादी सिद्धांत होता है कि हर व्यक्ति को अच्छे से रहने का अधिकार है, उसको टॉर्चर नहीं किया जाना चाहिए। जब तक आप उस सिद्धांत को किनारे नहीं रखेंगे तब तक आप अपना काम नहीं कर पाएंगे। साथ ही इक्विलिब्रियम पोजीशन होती है एक, कि हर व्यक्ति को समान अधिकार प्राप्त हैं। उन दस बच्चियों को जो अधिकार प्राप्त हैं वही अधिकार उस कन्विक्टेड को भी प्राप्त हैं। आपको इस कॉन्सेप्ट को भी इग्नोर करना पड़ेगा, तभी आप अच्छे से अपना काम कर पाएंगे। इस सिचुएशन में उस व्यक्ति को टॉर्चर करना इथिकल है, क्योंकि ये जो हमारी सोसाइटी का ग्रेटर पब्लिक गुड है, पब्लिक इंटरेस्ट है, उसको इंश्योर कर रहा है, मेरी ड्यूटी को फॉलो करने में हेल्प कर रहा है, साथ ही मेरे जो लॉन्ग टर्म गोल हैं क्राइम को कम करने के, उसको भी फुलफिल करता है। ये प्रैक्टिकल भी है कि एक व्यक्ति को टॉर्चर करके हम दस बच्चियों की जान बचा लें। इसके अलावा जब तक आप उस व्यक्ति को टॉर्चर करके इंफॉर्मेशन नहीं निकालेंगे तब तक आप अपने आगे का काम भी नहीं कर सकते। इस आधार पर भी यह आवश्यक है कि आप उस व्यक्ति को टॉर्चर करें। तो इस तरीके से आप इलीगल काम को जस्टिफाई कर सकते हैं।